अस्सलाम वालेकुम, welcome to technophile. मेरा नाम है इसरार हक और आज हमारी CorelDRAW 2021 की सेवन क्लास है। पिछले क्लास में हम लोगों ने शेप टूल पढ़ा था और आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं shaping option. तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ किया और यहाँ पे मैंने एक कलर ड्रॉ कर दिया, ठीक है। और एक और मैंने कॉपी ले ली, कंट्रोल लेफ्ट बटन होल्ड करके राइट बटन प्रेस करके आप एक और कॉपी क्रिएट करें। अब देखिए आप, आपके पास दो ऑब्जेक्ट यहाँ पर मौजूद हैं। इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे, आपके पास shaping option ओपन हो जाएगा। जब आप दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे तब होगा आपके पास। अगर आप एक ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे आपके पास shaping option ओपन नहीं होगा। दोनों ऑब्जेक्ट को जब सेलेक्ट करेंगे तब आपके पास shaping option यहाँ पर ओपन होगा। इसे कहते हैं shaping option, इस वाले को नहीं कहा जाता, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट में आ जाए, यहाँ से भी आप shaping option जो है अप्लाई कर सकते हैं। shaping option में सबसे पहले ऑप्शन आपके पास आ रहा है वेल्ड का। जब भी आप दो ऑब्जेक्ट को कंबाइन करना चाह रहे हो या वेल्ड करना चाह रहे हो तो आप यहाँ से वेल्ड के बटन के ऊपर प्रेस करके आप वेल्ड कर सकते हो। लेकिन अगर आप गौर करेंगे तो यहाँ पर आपके पास सिर्फ येलो कलर ही फिल हुआ। इसकी वजह क्या है, मैं कंट्रोल जी कर देता हूँ। अगर आप देखें तो आपके पास येलो कलर पीछे है और रेड कलर आगे है, ठीक है। तो याद रखा जाए जब भी shaping option अप्लाई होता है तो जो आपके पास पीछे जो भी कलर होगा वो सारे ऑब्जेक्ट में अप्लाई हो जाएगा, वेल्ड हो जाएगा। जो बैक कलर का ऑब्जेक्ट है वो सारे ऑब्जेक्ट में अप्लाई हो जाएगा। जैसे ही मैं वेल्ड कर लेता हूँ आपके पास ये येलो कलर का आ रहा है सारा ऑब्जेक्ट, ठीक है। मैं कंट्रोल जी कर देता हूँ और अगर आप रेड कलर को बैक कर देते, जैसे कि मैं यहाँ से इसको बैक कर रहा हूँ, इन दोनों को सेलेक्ट करके अब मैं इसको वेल्ड कर रहा हूँ, अब मेरे पास रेड कलर फिल हो रही है, ठीक है। मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ। अब आते हैं दूसरे ऑप्शन की तरफ। दूसरा ऑप्शन आपके पास है ट्रिम का। आगे वाला जो है वो पीछे को क्या कर देगा, ट्रिम कर देगा, कट कर देगा। जैसे इस ट्रिम के ऊपर बटन के ऊपर प्रेस करोगे तो पहले वाला ऑब्जेक्ट जो है वो दूसरे ऑब्जेक्ट को क्या कर देगा, ट्रिम कर देगा। इसी तरीके से आप किसी भी ऑब्जेक्ट को किसी भी तरीके से ट्रिम कर सकते हैं, ठीक है। आप जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक चांद बना रहा हूँ तो दोनों को सेलेक्ट करके मैं यहाँ पे ट्रिम कर रहा हूँ, ठीक है। तो आगे वाला ऑब्जेक्ट पीछे वाले ऑब्जेक्ट को क्या कर देगा, ट्रिम कर देगा। इसी तरीके से मैं कंट्रोल जी कर देता हूँ और अब आते हैं तीसरे ऑप्शन की तरफ। आपके पास तीसरा ऑप्शन है इंटरसेक्ट का। सबसे पहले मैं इसके कलर को हटा देता हूँ। यहाँ पर आके यहाँ पर आके मैं दोनों कलर को नन कर देता हूँ।
अब अगर देखें यहाँ पर तो ये वाला ऑब्जेक्ट इस वाले ऑब्जेक्ट में और इस वाले ऑब्जेक्ट में जो कॉमन एरिया है, ये वाली एरिया, ये इससे जो है ये ओवरलैप कर लेगा, इससे ये कॉपी क्रिएट कर देगा। जिस जैसे ही मैं प्रेस कर देता हूँ तो ये ओवरलैप कर देता है। अब देखो ये ऑब्जेक्ट और ये ऑब्जेक्ट, इसके बीच वाले सेंटर में जो ऑब्जेक्ट थी उसने उसको ओवरलैप कर दिया, इसकी कॉपी क्रिएट कर दी। ठीक है, इस तरीके से अगर आपको कोई लीफ बनानी हो तो यहाँ पर आके मैं दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करके आप इंटरसेक्ट के बटन के ऊपर प्रेस कर दे, ये वाला ऑब्जेक्ट और ये ऑब्जेक्ट आप हटा दें। अभी अगर देखेंगे तो यहाँ पर आपके पास ऑब्जेक्ट जो है इंटरसेक्ट हो चुकी है। डबल प्रेस करके मैं इस पॉइंट को यहाँ पर रख देता हूँ ताकि ये इससे रोटेट हो। मैं इससे लेफ्ट बटन होल्ड करके राइट बटन प्रेस कर रहा हूँ और कंट्रोल डी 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 से मैं कॉपी क्रिएट कर रहा हूँ। ठीक है, तो ये आपके पास एक खूबसूरत सा एक फ्लावर बन गया। ठीक है, मैं इसको भी साइड पर रख देता हूँ। अब आते हैं अगले ऑप्शन की तरफ। सबसे पहले मैं इस सर्कल को कलर दे देता हूँ और इस सर्कल को भी कलर दे देते हैं। मैं येलो यहाँ पर दे देता हूँ कलर। अच्छा, अगर इन दोनों ऑब्जेक्ट को मैं सेलेक्ट करके यहाँ पर सिंप्लीफाई ऑप्शन के ऊपर प्रेस करूँ तो ये क्या करेगा, ये ऊपर वाला ऑब्जेक्ट नीचे वाले ऑब्जेक्ट को कट कर देगा। ठीक है, अब यहाँ पर एक सवाल बन रहा है कि ट्रिम का काम भी था कट करना और सिंप्लीफाई का काम भी कट करना था, तो इन दोनों में क्या डिफरेंसेस है? इन दोनों में ये डिफरेंसेस है, मैं इस दोनों ऑब्जेक्ट को हटा देता हूँ यहाँ से और यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ कर देता हूँ और डबल प्रेस करके यहाँ पर इस पॉइंट को यहाँ पर रख देता हूँ, इसको कलर दे लेता हूँ। ठीक है, और इसकी कॉपी ले लेता हूँ। कंट्रोल डी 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 से मैं रिपीट कॉपी ले रहा हूँ। अब अगर आप देखें और मैं यहाँ पर आके एक और सर्कल ड्रॉ कर देता हूँ और यहाँ पर इस सर्कल को यहाँ पर रख देता हूँ, इसको रेड कलर दे देते हैं। यहाँ पर इन सबको सेलेक्ट करके simplify option के ऊपर प्रेस कर देते हैं। अब अगर आप देखें तो यहाँ पर ये सारे ऑब्जेक्ट ट्रिम हो चुके हैं। ठीक है, तो ये मल्टीपल ऑब्जेक्ट को क्या कर देता है, ट्रिम कर देता है, कट कर देता है। ठीक है, और अगर मैं ट्रिम की बात करूं तो मैं कंट्रोल जी कर देता हूं। कंट्रोल जी कर दिया मैंने। अब ये ऑब्जेक्ट मैंने जैसे यहाँ पर रख दिया और इन सबको सेलेक्ट करके यहाँ पर ट्रिम के बटन के ऊपर प्रेस कर दे, तो अब इसने सारे ऑब्जेक्ट को ट्रिम नहीं किया, सिर्फ एक ऑब्जेक्ट को ट्रिम कर दिया है बस। ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ट्रिम जो है वो एक ऑब्जेक्ट को कट कर रहा है और सिंप्लीफाई जो है वो बहुत सारे ऑब्जेक्ट को कट कर रहा है। ठीक है, मैं इसको भी हटा देता हूँ। अब आते हैं अगले टॉपिक की तरफ। अगला टॉपिक हमारे पास है, सबसे पहले मैं इसकी, इस ऑब्जेक्ट की साइज़ बढ़ा के यहाँ पर एक कॉपी क्रिएट कर देता हूँ और यहाँ पर इसको येलो कलर दे देता हूँ दोबारा। इन दोनों को सेलेक्ट कर दिया मैंने। यहाँ पर आपके पास है फ्रंट माइनस बैक। जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो ये पीछे वाला ऑब्जेक्ट फ्रंट वाले ऑब्जेक्ट को कट कर लेगा और यहाँ से ख़त्म भी हो जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से मैं कंट्रोल जी कर देता हूँ और इन दोनों को दोबारा सेलेक्ट करके जैसे ही बैक माइनस फ्रंट के ऊपर प्रेस करोगे तो ऊपर वाला नीचे को क्या कर लेगा, कट कर लेगा और ख़त्म भी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह आप इस ऑप्शन को भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर मैं एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर देता हूँ और यहाँ पर एक सर्कल ले लेते हैं। यहाँ पर भी एक मैंने एक सर्कल लिया, मैंने इन सबको सेलेक्ट कर दिया। अब यहाँ पर अगर आप देखें तो आखिरी ऑप्शन आपके पास है क्रिएट अ बाउंड्री। अब आप जैसे ही प्रेस करेंगे तो ये आपके पास एक बाउंड्री क्रिएट कर लेगा, ठीक है। आप देखें इसने एक बाउंड्री क्रिएट की, आपके पास जो पुराना वाला ऑब्जेक्ट है वो वहीं पर मौजूद है उसी तरीके से, ठीक है। अब अगर आप ऑब्जेक्ट में जाए और यहाँ पर shaping option में जाके यहाँ पर अगर आप देखें तो आपके पास सारे ऑप्शन जो है वो टूल प्रॉपर्टीज बार में भी मौजूद थे, यहाँ पर भी मौजूद है। लेकिन इसमें एक और ऑप्शन है शेप का, मैं इसके ऊपर प्रेस कर लेता हूँ और यहाँ पर इसकी यहाँ पर इसकी पूरी पैनल आ गई है शेप की। मैं यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ कर देता हूँ और यहाँ पर मैं इसको कलर दे लेता हूँ और मैं यहाँ पर इस सर्कल की कॉपी ले लेता हूँ और यहाँ पर इसको रेड कलर दे लेता हूँ, ठीक है। अब देखिए तो यहाँ पर आपके पास वेल्ड का ऑप्शन आ रहा है। मैं वेल्ड का ऑप्शन के ऊपर प्रेस करके यहाँ पर आके क्लिक कर रहा हूँ तो ये दोनों ऑब्जेक्ट क्या हो गए, वेल्ड हो गए, ठीक है, जो कि आप वहां से भी कर सकते थे और यहाँ से भी कर सकते हो। मैं कंट्रोल जी कर देता हूँ। अब अगर आप यहाँ पर देखें तो आपके पास है leave original source of object, इसके ऊपर चेक निशान लगा के वेल्ड टू के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर प्रेस कर देना है। तो अगर आप यहाँ पर देखो वेल्ड हो चुका है, लेकिन आप यहाँ पर अगर गौर करेंगे तो आपके पास जो आपने टारगेट किया था वो ऑब्जेक्ट नहीं है और जो आपने टारगेट नहीं किया था वो ऑब्जेक्ट आपके पास रह चुकी है, ठीक है। इसी तरीके से मैं कंट्रोल जी करके दोबारा यहाँ पर लीव ओरिजिनल टारगेट के ऊपर प्रेस कर देता हूँ। अब क्लिक करेंगे, अब जो आपके आपने जो टारगेट किया था वो रह जाएगा और जो आपने टारगेट नहीं किया था वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। मैं कंट्रोल जी कर देता हूँ दोबारा। अब अगर दोनों के ऊपर प्रेस करोगे और वेल्ड टू के ऑप्शन के ऊपर प्रेस करोगे और यहाँ पर प्रेस कर दोगे तो अब आपके पास दोनों ओरिजिनल ऑब्जेक्ट भी रह जाएंगे और आपके पास ऑब्जेक्ट वेल्ड भी हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद है कि यहाँ तक आपको सब कुछ समझ आ चुका होगा। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर देखें ट्रिम इंटरसेक्ट सारे ऑप्शन यहाँ पर मौजूद है। ट्रिम के ऑप्शन के ऊपर भी प्रेस करेंगे तो ट्रिम से भी वही ऑप्शन, ट्रिम से भी वही होगा कि ऊपर वाला ऑब्जेक्ट नीचे से कट करेगा और वही ऑप्शन यहाँ पर भी है जो भी हम लोगों ने पढ़ा। तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, आप इसको यूज़ करें, ठीक है। अब आते हैं shaping option के ज़रिए कुछ लोगो बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं इन सब ऑब्जेक्ट को डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। इन सबको मैंने डिलीट कर दिया और व्हील के ज़रिए मैंने जूम कर दिया। मैंने एक सर्कल ड्रॉ किया, पी से मैंने सेंटर पे कर दिया। यहाँ पर आके मैं पॉलीगॉन ले लेता हूँ, पॉलीगॉन को ड्रॉ कर देता हूँ और इसकी जो कॉर्नर्स, इसकी जो साइड्स है वो मैं कम कर देता हूँ और इसकी जो एंगल है वो मैं ज़ीरो कर देता हूँ, ठीक है। थोड़ी सी इसकी साइजिंग कम कर देते हैं यहाँ से और डबल प्रेस करके इसको रोटेट कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर रख देते हैं।
ठीक, इन दोनों को सेलेक्ट करके मैं कॉपी ले लेता हूँ। इसकी ये साइड थोड़ी सी छोटी बना लेते हैं, इसकी ये साइड थोड़ी सी बड़ी बना लेते हैं, ठीक है। इन दोनों को मैंने सेलेक्ट करके यहाँ से क्या कर दिया, वेड कर दिया, और इन दोनों को भी मैंने सेलेक्ट करके यहाँ से वेड कर दिया, ठीक है। इसको कम कर देते हैं यहाँ से शिफ्ट बटन होल्ड करके और यहाँ पे रख देते हैं। इस ऑब्जेक्ट को मैं यहाँ से ग्रीन कलर दे देता हूँ, ठीक है, और इसकी थोड़ी सी साइजिंग बढ़ा लेते हैं, ठीक है। अब मुझे फ़ोन का सिंबल चाहिए, तो इसके लिए आपको टेक्स्ट के टैब में जाके यहाँ पर आ जाए, ग्लिफ्स के ऊपर प्रेस कर दे, कंट्रोल एफ इलेवन से भी ओपन हो जाएगा। फॉन्ट्स फैमिली के ऊपर प्रेस करके बिल्कुल आखिरी फॉन्ट्स पे जाना है। यहाँ पर आपके पास लिखा होगा वेबडिंग्स, इसके ऊपर प्रेस कर देना है। यहाँ पर आपके पास बहुत सारे सिंबल्स आपके पास अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। तो इनमें से मैं फ़ोन का सिंबल ले लेता हूँ। नीचे आके यहाँ पर आपके पास फ़ोन का सिंबल मौजूद है, आप इसको ड्रैग करके यहाँ पे ड्रॉप कर देना है, आपके पास फ़ोन का सिंबल आ जाएगा, ठीक है। अब इसको मैं छोटा करके यहाँ पर रख देता हूँ और इसको वाइट कलर दे देता हूँ, ठीक है। क्लिक करके इसको रोटेट करके इसको इस तरह कर देता हूँ, ठीक है। अब आते हैं, मैं इसको हटा देता हूँ, पीछे वाले सर्कल को सेलेक्ट करके इसको वाइट कलर दे देता हूँ और यहाँ पर आके शेडो के ऊपर प्रेस करके इसको शेडो दे देता हूँ, ठीक है। फिलहाल मैंने शेडो इस तरह अप्लाई कर दिया और ये सारे ऑप्शन इंशाल्लाह शेडो के बारे में पढ़ेंगे। और लाइन कलर ख़त्म करने के लिए मैं सर्कल के ऊपर प्रेस किया और यहाँ पर आके राइट बटन प्रेस करके इसके ऊपर प्रेस कर देना है और आपके पास लाइन कलर ख़त्म हो जाएगी। इसकी भी मैं लाइन कलर ख़त्म कर देता हूँ, आपके पास व्हाट्सअप का लोगो बन गया, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एक रेक्टेंगल ले लेता हूँ, यहाँ से एक शेप टूल ले लेते हैं, पॉइंट को सेलेक्ट कर देते, शिफ्ट बटन होल्ड करके इस पॉइंट को भी सेलेक्ट कर देते हैं और इसको राउंड कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर आके एक सर्कल ड्रॉ कर देते हैं और इसकी पोजीशन चेंज कर देते हैं, यहाँ पर कर देते हैं। इन दोनों को सेलेक्ट करके यहाँ पर trim option अप्लाई कर देते हैं, ठीक है। अब इन सर्कल को थोड़ा सा कम कर, थोड़ा सा छोटा कर दो, ठीक है। तो ये आपके पास एक और आइकन बन गई। इसी तरीके से आप बहुत सारे आइकन बना सकते हैं। कोशिश करें कि आप भी कुछ बनाएं ताकि आपकी एक्टिविटी जारी रहे। उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें, शेयर भी करें ताकि नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।